सोचता हूँ उसका दिल कभी मुझ पे आए तो। सुना है गाना आपने? और कभी ये वाला गाना है, सोचता हूँ कि, सोचता हूँ कि वो कितने मासूम थे। तो सारा खेल है सोच का। अगर आपने ये दोनों गाने सुने तो एक देख रहा है पॉजिटिव साइड और एक देख रहा है नेगेटिव साइड। अगर आप ये गाने देखें और अपने जीवन को देखें तो क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि कभी-कभी इतना सोच में डूब जाते हो कि समझ ही नहीं आता कि उससे डील कैसे करें? इतना अपने बारे में ही नेगेटिव हो जाते हो कि सोच नहीं पाते हो कि क्या करें। क्या आप भी अपने इस overthink के कीड़े को भगाना चाहते हो दूर? तो ये सेशन एंड तक जरूर देखना। नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल, केम छो, केमना छो, कसकाय और जय हिंद जय भारत के साथ आपके आशु भैया स्वागत करते हैं आज के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने के लिए जिसका नाम है overthinking. overthinking एक ऐसी चीज है जिसपे किसी का बस तो नहीं चला है, लेकिन परेशान ये बहुत ज़्यादा कर देती है, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है कि जब बैठो पढ़ने के लिए और दिमाग पहुंच जाए कहीं और और ये सोचने लग जाए कि मुझसे होगा या नहीं, तो कई बार आते हुए सवाल को भी हम कर जाते हैं गलत। तो क्या आपके साथ भी ऐसा कुछ होता है? तो ये सेशन आपके लिए लेके आया हूँ जहाँ पर कोशिश करूँगा आपको बताने की कि किस तरीके से आप overthink को ओवरकम करके अपने आप के लिए एक बेहतर ज़िंदगी बना सकते हैं। तो जब हम overthinking की बात करते हैं तो क्या चीज़ आता है, what is overthinking? तो यहां पर अगर हम ये लाइन को पढ़े, डोंट गेट टू डीप, हमें आदत ही ये पड़ चुकी है कि हम इतना डीप और गहरा सोच लेते हैं। So don't get too deep, it leads to overthinking, and overthinking leads to problems that doesn't even exist in the first place, and that is what we need to understand. हम किसी के बारे में जब इतना सब कुछ या किसी सिचुएशन के बारे में इतना कुछ सोच लेते हैं, सो अपने बारे अपने प्री कंसीव्ड नोशंस बना लेते हैं बच्चों, तो क्या होता है, तो हम ऐसी एक डीप थिंकिंग में चले जाते हैं, हम चले जाते हैं overthinking में और ऐसी प्रॉब्लम्स अपने सामने खड़ी कर देते हैं जो शायद आपके सामने एक्चुअल में हो भी नहीं। तो वो आप ऐसा प्रॉब्लम्स का मिराज बना लेते हो जिनको आपको खड़े होकर दूर से लगता है कि ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ये तो मुझसे नहीं हो पाएगा। और जब आप उसके पास समझते समझते जब तक आपको ये समझ में आता है कि भैया ये तो प्रॉब्लम थी ही नहीं, तब तक टाइम आपके सामने से निकल जाता है। आप बात करें तो ये एक बहुत एक ऐसी सिचुएशन है जो आपको हमेशा एक दुविधा में डालती है। ये ग्लास, ये जो यहाँ पर ये जो ग्लास लगा हुआ है, ये आधा भरा है या आधा खाली है, ये सब नज़रिए की बात है। हम अपने बारे में जब एक नज़रिया बना लेते हैं, हम लोगों के बारे में, हम अपनी परिस्थितियों के बारे में, हम अपनी सिचुएशंस के बारे में जब कभी भी हम ऐसा एक you know अपनी एक नोशन बना लेते हैं, एक परसेप्शन बना लेते हैं, तो हमको कभी भी ये समझ नहीं आता कि क्या सही है और क्या गलत है। और इसी नासमझी में हम कभी ना कभी नेगेटिव की तरफ अपना झुकाव ज़्यादा कर लेते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि आज तो कुछ गलत होके ही रहेगा। आप एक कभी सिचुएशन में पड़े हैं या नहीं पड़े हैं कि तो ध्यान से सुनिएगा। कभी ना कभी आपकी ज़िंदगी में आपने ये देखा होगा कि जब आप स्कूल में हो या आप कभी किसी दफ्तर में या ऑफिस में काम कर रहे हो तो क्या होता है, आपको आपके प्रिंसिपल ने अगर सुबह-सुबह आवाज़ दे दी और कह दिया कि हाँ I want to see you in my cabin, तो दिमाग कभी भी पॉजिटिव नहीं सोचता, हमेशा सोचता है नेगेटिव। हमेशा सोचता है कि क्या आज मैंने कोई गलती कर दी जिसके लिए मुझे बुला लिया गया है और आज तो डांट पड़ना पक्का है। कभी ये नहीं सोचता कि शायद आज तो प्रिंसिपल ने मेरी तारीफ करने के लिए मुझे अपने केबिन में बुलाया हो या कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी देने के लिए। तो ये ह्यूमन माइंड ऐसा ही है। तो आपके साथ भी अगर ऐसा होता है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा और अपने इस परसेप्शन को पॉजिटिव बनाने की पूरी की पूरी कोशिश ज़रूर करिएगा। आगे चलिए, हम हमेशा दूसरे के जो थॉट्स हैं वो अपनाने के और खुद उसको अपने हिसाब से समझने की कोशिश करते रहते हैं, जबकि हमें ये नहीं पता होता कि सामने वाला एक्चुअली में क्या सोच रहा है। हम हमेशा उसके थॉट्स को अपने हिसाब से, अपने you know understanding के हिसाब से तोड़ मरोड़ के जैसा समझ में आता है हम बनाने की कोशिश कर देते हैं, लेकिन हम कभी ये नहीं समझते कि एक्चुअल में उसका मतलब क्या था और बाद में रिग्रेट करते हैं। कहीं ना कहीं बार मैं आपको अगर अपने ही एक इंसिडेंट से बताऊँ कि मेरे साथ आ, कहीं ना कहीं एक कोलीग थे जिनको मैंने कुछ बताया और मैंने बोला कि अगर आप ऐसा करेंगे तो ज़रूर कुछ ना कुछ आपके साथ गलत हो सकता है और इसका एक बैक लैश मिल सकता है। उस समय उनको बात समझ नहीं आई और उन्होंने आ, कहा नहीं तुम्हारे को तो कुछ समझ नहीं आता, तुम्हारा आ, ये बोलते हो। लेकिन मैंने कहा नहीं, आप आगे चल के देखिएगा ऐसा कुछ होगा, और बाद में वो वही चीज़ हुई। तो हमेशा हम क्या करते हैं कि जब आप किसी और से उसके थॉट समझने की कोशिश करते हो तो आप तब तक नहीं समझ पाते जब तक आप उससे सही से बात ना करो। तो इस वजह से ये भी आप उसके बारे में सोचते सोचते आज पूरे दिन में अगर आपको किसी ने कुछ नेगेटिव बोल दिया या कुछ क्रिटिसिज्म कर दिया आपका, आप पूरा टाइम भर उसी के बारे में सोचते रहते हो कि क्या ये बात सच तो नहीं, क्या ये मैं ऐसा ही तो नहीं। तो आप उसके बारे में सोचते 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 आज तो आपने ख़राब कर ही दिया और ये आपके साथ हमेशा चलता रहता है, जो अगले एक हफ्ते डेढ़ हफ्ते तक चलेगा, तो आपने आने वाला अपना फ्यूचर भी ख़राब कर दिया। ऐसा हमारे साथ बहुत बार होता है। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है? तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। उसके बाद हम अगली चीज़ जिस पे आते हैं उसको हम बोलते हैं उसको हम बोलते हैं फ्यूचर की परवाह।
पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा, बेटा हमारा ऐसा काम करेगा। ये एक जब गाना आया था तो इसके पीछे कोई प्रेशर नहीं था, इसके पीछे सिर्फ एस्पिरेशंस थी, सपने थे और ये एक चाह थी कि मैं आगे चल के कुछ बनूं। लेकिन आज के इस कंपेटिटिव वर्ल्ड में क्या हो गया है, इस कंपेटिटिव वर्ल्ड में हम लोग सिर्फ और सिर्फ अपने फ्यूचर के बारे में सोच सोच के सोच सोच के परेशान होके भागे चले जा रहे हैं। कहाँ भागे चले जा रहे हैं, हमें कहाँ पहुँचना है, इसके बारे में कोई नहीं सोच रहा, सिर्फ भागे चले जा रहे हैं। और यही जो हमारी चिंता है, वो कहते हैं ना भाई चिंता तो चिता के समान होती है, तो चिंता नहीं चिंतन करो। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अगर आज में जीते हैं, आज में अपना काम सही करते हैं, तो कल अपने आप एक सुनहरा आपके लिए अवसर और मौका ज़रूर लेके आता है। तो इसी वजह से आप अपने ऊपर ध्यान दीजिए और फ्यूचर के बारे में सोचने से अच्छा अगर आप आज प्रेजेंट में काम करें तो फ्यूचर डेफिनेटली आपका अच्छा हो जाएगा। आपको पता है कि आपका छः महीने बाद कोई एग्ज़ाम है और आप सोचें कि मैं उसी के बारे में, मुझे पढ़ना है, मुझे पढ़ना है, मुझे पढ़ना है, और अगर आप उसके बारे में नहीं पढ़ें तो क्या आप आगे बढ़ पाएंगे? ऐसा कभी नहीं होगा। लेकिन अगर आप निरंतर धीरे धीरे small small bits and pieces में पढ़ते रहेंगे तो एक दिन ज़रूर ऐसा आएगा जब आप हो जाएंगे सक्सेसफुल और वो पेपर को क्लियर करके बन जाएंगे एक टॉपर। तो क्या कहते हैं, आप एक सोल्यूशन के बारे में ढूंढ रहे हैं कि भाई इस overthinking को मैं कैसे डील करूं, किस तरीके से मैं इस overthinking से बाहर आऊं और अपने उस लक्ष्य को प्राप्त करूं जो मैंने अपने लिए बना के रखा है। So are you also looking for that particular solution for overthinking? चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं। Let go of the past. हमेशा उस पास्ट को अपने साथ जोड़ के एक एक्सेस बैगेज बना के रखना अपने जीवन के ऊपर, ये एक बहुत अच्छी बात नहीं है। जो बीत गया सो बात गई, वाटर अंडर द ब्रिज जो मैं आपको हमेशा इडियम्स में पढ़ाता हूँ, वो आप हमेशा याद रखिए। आप हमेशा याद रखिए कि जो पीछे चला गया है उससे सीखो, आज उसको इम्प्लीमेंट करो सो that मेरा कल बेहतर हो जाएगा। हमेशा कभी ये मत सोचते रहो कि मुझसे एक सवाल जो कल नहीं हुआ ज़रूरी नहीं है कि आज नहीं हो पाएगा, और आज क्या पता उससे भी बेहतर करके आप कल उसके सारे के सारे सवाल पूरे कर दो। लेकिन ये होगा जब आप निरंतर काम करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। सिर्फ सोचते रह जाएंगे और बोलते रहेंगे अपने आप को कि हो जाएगा हो जाएगा, तो नहीं होगा। इस पे एक कहानी आपको बताता हूँ कि दो भाई थे जो आ, दोनों ने एक पौधा लगाया। एक इंसान था जो हमेशा उसको बोलता था, अरे तुम बहुत बड़े हो जाओगे और मेरे जाने के बाद भी लोगों को छाँव दोगे, फल दोगे, और वो उससे बातें करता था, उसने उसको अपना बना लिया था। और वहीं दूसरा भाई अपने पौधे को तू बढ़ता नहीं है, हमेशा उसे कर्स करता रहता था, कुछ ना कुछ बोलता रहता था। इवेंचुअली वो पौधा धीरे धीरे मर गया और ये प-, जो प-, पौधा था ये बड़ा होके बहुत अच्छा वृक्ष बना और उसने आने वाले बहुत सारी जनरेशन्स को अपनी छाया दी और फल दिए। तो आपको भी ऐसे ही करना है, कभी भी अपने पास्ट के साथ अटके मत रहिए।
आज अगर आप किसी चीज़ में अच्छे नहीं कर पाए हैं, ज़रूरी नहीं है कि कल भी नहीं कर पाएंगे। आप अगर आज कोशिश करेंगे, आप अगर कोशिश करेंगे कि अपने उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक कदम आगे बढ़ाएं, तो ज़रूर आगे बढ़ेंगे। और तभी कहते हैं ना कि हर पल यहाँ जी भर जियो, क्या पता कल हो ना हो। तो आगे चलते हैं। अगला जो सोल्यूशन आपको देख सकते हैं, live in the present moment. It is very important. People keep on thinking, उसने मेरे साथ ये किया था, उसने मेरे साथ ये किया था, मुझे ये पैसेज समझ नहीं आया था, मुझे ये टॉपिक समझ नहीं आया था, ये सब्जेक्ट मुझसे नहीं हो पाएगा। ये कल की बातें हैं, छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी, ठीक है। आज के जीवन में आज के बारे में आप क्या कहते हैं, और जो लोग आज के जीवन में जीते हैं वो हमेशा आगे बढ़ते हैं और अपने लिए एक बहुत अच्छा मकाम हासिल करते हैं अपने जीवन में। तो हमेशा याद रखिए कि live in the present moment, because this present will make your future. अगर आपने आज अच्छा और सही डिसीजंस ले लिए तो कल आपका ऑटोमेटिकली बेहतर हो जाएगा। तो इसलिए always live in the present moment. आगे चलते हैं, अगला देखते हैं। जिन लोगों को overthinking की प्रॉब्लम आती है उनके लिए बहुत अच्छी बात है कि वो अपने दिल की बात कहीं लिख लें। जर्नलिंग जिसको हम बोलते हैं कि एक किताब लीजिए, कॉपी लीजिए, उसमें लिख दीजिए जो भी आपके दिल में चल रहा है, उसको वेंट आउट करिए। कभी भी उस चीज़ को अपने अंदर मत रखिए, क्योंकि जब आप चीज़ को अंदर रखते हैं तो आप समझ नहीं पाते कि क्या करूं, क्योंकि आपके अंदर इतने ज़्यादा इमोशंस का एक टर्मोइल आ जाता है कि आपको यही समझ नहीं आता कि मैं इन टर्मोइल्स का क्या करूं। देयरफॉर it is advisable कि अगर आप अपनी सोच को, आप अपने थॉट्स को उस जगह पे लिख लेंगे तो आपकी एनर्जी भी चैनलाइज होगी, प्लस आपको एक क्लैरिटी के साथ ये समझ में आएगा कि किस तरीके से आपको इसको डील करना है। आगे चलते हैं हम अगले, look at the bigger picture. अभी छोटी छोटी चीजें, आज अगर आपको आपके टीचर ने डांट दिया, आज आपको आपके पेरेंट ने डांट दिया, आज आपसे एक सवाल नहीं हुआ, तो इसका मतलब ये नहीं है कि जीवन खत्म हो गया। इसका मतलब ये नहीं है कि कल आप कुछ नहीं कर पाएंगे। इसका मतलब ये है कि आज मैं गिरा हूं, लेकिन कल मैं उठ के चलूंगा और परसों मैं उड़ूंगा और वहां पहुंचूंगा जो लक्ष्य मैंने अपने लिए बना के रखा है। तो कभी भी इस चीज को ये मत सोचो मेरे बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, कि ये आज जो है बस खत्म हो गया। नहीं, आज सिर्फ एक वो झलक थी आपको ये बताने के लिए कि आगे की राह जो है वो थोड़ी सी डिफिकल्ट ज़रूर हो सकती है, लेकिन नामुमकिन नहीं, क्योंकि इम्पॉसिबल में खुद लिखा है I am possible, और आप वो ज़रूर कर लेंगे।
आगे चलते हैं, हम आगे देखते हैं। Do good for others, it is very important. Do not be selfish. ठीक है, कंपेटिटिव होना और सेल्फिश होना बहुत अलग-अलग बातें हैं। आप कंपेटिटिव रहिए, आप ये सोचिए कि मुझे कैसे अपने आप से बेहतर बनना है, क्योंकि अगर आप अपने आप से बेहतर बन गए तो बात मानिए मेरी कि आप दुनिया में ज़रूर आगे बढ़ जाएंगे। आपको ये मतलब नहीं होना चाहिए कि मैं इसकी टांग खींचूं या उसकी टांग खींचूं और तब मैं आगे बढ़ूं, नहीं। आपको हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए मेरे प्यारे बच्चों कि आप किस तरीके से आप अपनी उस सोच को निरंतर ऐसा बनाएं कि आप एक ऐसी दुनिया बनाने का सोचें जहां पर आप हर कोई, अ, आपको ले कहे कि बनना है तो मुझे इसके जैसा। तो आप हमेशा ये सोचें कि जब कभी भी मैं काम करूं, I want to help others, I want to, uh, make this a better world to live in. तो माइकल जैक्सन का वो गाना था ना, heal the world, it's such a beautiful song. अगर आप भी चाहें तो आप जाके सुन सकते हैं, heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race, right? So ये जो गाना है, यही चीज़ है कि अगर आप किस तरीके से आप do good for others, it will come back to you unexpected way. अगर आप किसी का मदद करते हो, किसी की मदद करते हो, किसी के लिए कुछ करते हो, तो आज आपने जो किया वो आपके पास लौट के आएगा। So what goes around comes back definitely around. And then the last thing for this is meditate. जिन लोगों को भी overthinking या फिर कंसंट्रेशन की प्रॉब्लम होती है वो ज़रूर जाके मेडिटेशन ज़रूर ट्राई करें। मेडिटेशन आपके थॉट प्रोसेस को चैनलाइज करती है और डेफिनेटली आपको हेल्प करती है कि किस तरीके से आप आगे बढ़ सकते हैं। तो overthinking को निकाल के फेंको अपने दिमाग से, क्योंकि आपके आशु भाई आपके साथ हैं और आपके साथ है बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो आपको जीने के लिए मोटिवेट करेंगी और आपको जीवन में खुशियां ज़रूर देंगी। तो आपको अगर किसी दिन ये लगे कि आज आपसे नहीं हो पाएगा, तो खड़े हो अपने सामने जाके, जो आईना लगा है उसके सामने खड़े हो और देख के बोलो आंख में, मुझसे हो जाएगा। तो क्या आपसे भी हो जाएगा? और एनएलयू का सपना अब होगा अपना, क्या आप पहुंचेंगे? और सिर्फ एनएलयू क्यों, कोई भी एग्जाम आप दे रहे हो, क्या आप उसको पूरा करना चाहेंगे? क्या आप मुझसे प्रॉमिस करेंगे कि yes I will do it and I will clear this particular paper with full finesse and full might? Yes और नो? तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप overthinking से अगर परेशान थे तो क्या ये सेशन अटेंड करने के बाद अब overthinking नहीं कर रहे हैं, और अगर फिर भी अगर आप कर रहे हैं तो कमेंट करिएगा, मैं आपसे जुड़ूंगा और कोशिश करेंगे इस overthinking के जो ये आपका इविल है इसको हम छू मंतर कर दें। दीजिए मुझे इजाज़त, नाम है मेरा आशीष गर्ग। ऐसे ही ख्याल रखिए, हंसते रहिए, क्योंकि ज़िंदगी बहुत छोटी है और इस ज़िंदगी को कैसे खूबसूरत बनाएं वो हम बना सकते हैं, आप और मैं एक साथ। Take care, bye bye.